रूसी सेना पर यूक्रेन का बड़ा हमला। एक और खबर, TB2 drone के हमले में रूसी सेना को बड़ा नुकसान। ड्रोन ने 2 S3 आकाशीय हॉवित्जर को निशाना बनाया है। यूक्रेन के विध्वंसक हमले का वीडियो भी सामने आया है, तस्वीरें भी सामने आई हैं इस हमले की। तो यूक्रेन की तरफ से लगातार रूस को नुकसान पहुंचाने की कोशिश और तस्वीरें ये बता रही हैं कि 6 महीने के बाद भी हालात ऐसे हैं जिसमें यूक्रेन पूरी तरह से सक्षम है कि रूस को वो नुकसान पहुंचा रहा है। रूस के सैन्य ठिकानों पर वो हमला कर पा रहा है और रूस को डिफेंसिव होने के लिए भी मजबूर कर रहा है। हैरान करने वाली बात यह भी है कि अभी तक रूस ने किसी भी इलाके में पूर्ण नियंत्रण का एक तरीके से ऐलान भी, आधिकारिक ऐलान भी नहीं किया है। द्विवेदी सर, ये सारे इंडिकेशन क्या है? जी द्विवेदी सर, 6 महीने हो गए, Ukraine is still capable to attack Russia. उसका जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो फिर से बन चुका है, फिर से रूस को नुकसान वो पहुंचा रहे हैं। और बात अगर मैं कहूं दावे की, तो अब तो क्रीमिया तक को खाली कराने की बात यूक्रेन की तरफ से कही जा रही है। परसों यह दावा ज़ेलेंस्की का था। तो आप इसे कैसे देखते हैं? क्या रूस इस ट्रैप में बुरी तरह से उलझ चुका है जो अमेरिका ने बिछाया था?
हाँ, बिल्कुल ठीक बात है कि रूस जो है बुरी तरह उलझ चुका है। अभी देखिए, ये युद्ध जो है तीसरे चरण में है। सबसे पहले रशिया ने आक्रमण किया, फिर स्टेलमेट की हालात बने और अभी पलटवार हालात हैं जिसमें यूक्रेन पलटवार कर रहा है और उसने अपनी स्ट्रेटजी बदली है। वो लैंड वॉरफेयर यानी कि जमीनी लड़ाई से वो समुद्र की तरफ बढ़ रहा है, क्योंकि खेरसोन जो है ये उसके लिए बहुत ही अहम है, क्योंकि अगर वो खेरसोन ले लेता है तो उसके रास्ता जो है ब्लैक सी का खुल जाता है, नहीं तो वो लैंड लॉक्ड कंट्री बन जाएगा। तो इसलिए ये जो युद्ध है ये अभी तीसरे चरण में है, जिसमें यूक्रेन जो है वो पलटवार कर रहा है और काफी नुकसान भी पहुंचा रहा है। देखिए, यहीं मॉस्कोवा जो उनका फ्लैगशिप था, यहीं उसको बर्बाद किया गया और काफी हथियार, काफी
जी सर, सही कह रहे हैं आप। और पलटवार करने की हिम्मत और ताकत उसे अमेरिका की बदौलत मिल रही है, उन वेस्टर्न कंट्रीज की बदौलत मिल रही है जो कि लगातार हथियार मुहैया करा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
सर लौट रहे हैं आपके पास, एक और बड़ी खबर आ गई है, उसका हम रुख करेंगे।
बिल्कुल।
लगातार ये तनातनी जारी है और युद्ध और ज्यादा विध्वंसक हो चला है। रूस ने एक बार फिर से यूरोप को गैस की सप्लाई रोकी है। रूस ने अनिश्चित काल के लिए गैस की सप्लाई रोक दी है। रूस का यह दावा है कि पाइपलाइन में मरम्मत की वजह से सप्लाई रोकी गई है। गैस सप्लाई रोके जाने के बाद ईयू ने रूस पर हमला बोला है। हथियार की तरह गैस का इस्तेमाल कर रहे हैं पुतिन। यूरोपीय यूनियन ने यह कहा है कि ये पुतिन जानबूझ करके कर रहे हैं, बदला लेने के लिए कर रहे हैं।
तो युद्ध शुरू होने के पहले ही ये सबको अंदाजा था कि रूस इस तरह की चीजों का इस्तेमाल कर सकता है, इस तरह के तरीके इस्तेमाल कर सकता है यूरोपियन कंट्रीज पर दबाव बनाने के लिए। देखिए, नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन 1 से यूरोप को अभी गैस सप्लाई नहीं हो पाएगी। रूस की गैस कंपनी गज़प्रोम के सीईओ ने इस बात की घोषणा की है। नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन 1 के टरबाइन की मरम्मत नहीं हो पाई है। रूसी गैस कंपनी पर लगे बैन की वजह से नहीं हो पाई मरम्मत। वहीं ईयू का कहना है कि रूसी कंपनी के सीईओ झूठ बोल रहे हैं, यह एक दबाव बनाने की कोशिश है। तो गैस की सप्लाई हो, एनर्जी सप्लाई हो, रूस को शुरू से इस बात का पता था कि उसके पास एक ऐसी शक्ति है, वो जब चाहे यूरोपियन कंट्रीज को, और खासकर दो बड़े देश जर्मनी और फ्रांस, ये दो ऐसे देश हैं जिनको वो कभी भी एनर्जी के मामले में चोक कर सकता है। एक बार फिर से जो रशियन कंपनी है गैस सप्लाई की, उसके सीईओ पर यूरोपियन कंट्रीज की तरफ से, ईयू की तरफ से यही आरोप लगाया जा रहा है कि मरम्मत के नाम पर झूठ बोला जा रहा है और दरअसल यह दबाव बनाने की कोशिश है। आइए अब समझते हैं कि गैस को लेकर रूस और यूरोप के बीच कैसे लुका छिपी का यह खेल चलता रहा है और इस वजह से रूस के लिए परेशानी कितनी बढ़ गई है। तो यूरोपीय देशों को जाने वाली गैस की जो सप्लाई है वो जून से बार बार बाधित रही है, जब युद्ध के जो के बादल यूरोप पर मंडराए तब से ही। और यूरोप का आरोप क्या है? आर्थिक प्रतिबंधों के जवाब में रूस सप्लाई बाधित कर रहा है ताकि यूरोपीय देशों पर दबाव बना सके। गैस न मिल पाने से यूरोप पर भीषण आर्थिक मंदी का खतरा मंडरा रहा है और इसके अब नतीजे भी दिखने लगे हैं। नॉर्ड स्ट्रीम 1 यानी नॉर्ड स्ट्रीम 1 पाइपलाइन से क्षमता के मुकाबले महज 20% गैस की ही आपूर्ति यूरोप को हुई है। यह एक मेजर सोर्स है गैस सप्लाई का यूरोपियन कंट्रीज को, और जून से अब तक हर हफ्ते औसतन 3 दिन गैस सप्लाई बाधित रही है। रूस की चेतावनी क्या है? यूरोपीय देश होने वाली गैस पर सप्लाई आगे भी बाधित रहेगी। साफ साफ इंडिकेशन है कि यह जो सप्लाई है यह स्मूथ नहीं होगी। संकट बना हुआ है यूरोप के देशों पर। यूरोप में गैस से बिजली का बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है, यानी एक पावर क्राइसिस वहां पर पैदा होगा और उद्योग धंधों में भी ईंधन के रूप में रूसी गैस का इस्तेमाल होता रहा है। रूस इस बात को भलीभांति जानता है। और आपको यह भी हम बता दें कि नॉर्ड स्ट्रीम 2 से बड़ी सप्लाई की योजना थी वॉर के पहले, और ऐसा लग रहा था कि यूरोप के जो ऊर्जा संकट है उसके निदान के लिए जो दूसरा प्रोजेक्ट था ये बड़ा हेल्पफुल होगा, लेकिन उसके पहले ही युद्ध शुरू हो गया और जिस नॉर्ड स्ट्रीम 1 से गैस सप्लाई हो रही थी यूरोपियन कंट्रीज को, वो भी बाधित है। और जैसा कि हम आपको बता भी रहे थे कि सिर्फ 20% ही वहां से गैस सप्लाई हो रही है। योगेश सर, यह सवाल मेरा आप ही से है, एनर्जी को एक वेपन की तरह रूस इस्तेमाल कर रहा है, युद्ध की एक ऐसी तकनीक जिसका अंदाजा तो यूरोप को था, फिर उन्होंने अपने हाथ क्यों जलाए?
नहीं, देखिए, रूस की जो कोशिश है वो ये है कि अमेरिका और यूरोप में खास तौर से जो मुल्क है जैसे जर्मनी है, फ्रांस है, जो कि लड़ाई के बहुत ज्यादा फेवर में नहीं है शुरू से, इनके बीच में डिफरेंसेस जो है उनको बढ़ा दिया जाए और किसी तरह से ये जो यूनाइटेड फ्रंट है अमेरिका और यूरोप के बीच में, इसको तोड़ा जाए। और उनकी कोशिश ये है क्योंकि जर्मनी की काफी डिपेंडेंस है रूस की गैस के ऊपर, रूस की जर्मनी बहुत वल्नरेबल है और इसलिए वो कोशिश कर रहे हैं प्रेशर डालने की जर्मनी के ऊपर। और थोड़ा सा जर्मनी के अंदर भी काफी रिजेंटमेंट बढ़ रहा है इस लड़ाई के खिलाफ। जर्मनी तो देखिए शुरू से ही कुछ बहुत ज्यादा फेवर में नहीं था इस लड़ाई के, तो काफी लोग अब वहां कह रहे हैं कि भाई
नहीं तो सर, नॉर्ड स्ट्रीम 1 से सप्लाई रुक गई है, नॉर्ड स्ट्रीम 2 को क्या एक असंभव सपना मान लिया जाए जिसको लेकर जर्मनी और फ्रांस बड़े ही होपफुल थे युद्ध शुरू होने से पहले?
हाँ बिल्कुल, वो चाह रहे थे कि भाई ये गैस सप्लाई जो है उनकी इकोनॉमी के लिए बहुत क्रूशल है और वो इस फेवर में थे कि ये पाइपलाइन एक्टिव हो, लेकिन अमेरिका का काफी दबाव उनके ऊपर बना। तो अब लोग वहां पर जर्मनी में लोग कह रहे हैं कि भाई हम इतनी कॉस्ट दे रहे हैं, हमारी कंपनियां जो है उनकी प्रोडक्शन अफेक्ट हो रही है, हमारी इकोनॉमी अफेक्ट हो रही है, जॉब्स अफेक्ट हो रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि लड़ाई हमारी है, हमारी तो नहीं है, तो हम क्यों इतना सब कर रहे हैं।
बिल्कुल।